क्या किसी इंसान को मरने के बाद भी आते जाते देखा जा सकता है? सोचिए, आपको जो इंसान कुछ दिन पहले ही दिखा हो, लेकिन बाद में पता चले कि वो तो महीनों पहले मर चुका, तो आपका क्या हाल होगा? ऐसा ही वाकया हैदराबाद के कुंदन बाग इलाके में हुआ। यहाँ तीन लोग मरने के बाद भी प्रेतात्मा बनकर दिखाई देते थे। ये horror story है हैदराबाद के कुंदन बाग इलाके की। 2002 में कुंदन बाग इलाके में हुई इस घटना ने खूब सुर्खियां बटोरी। तो चलिए जानते हैं कि ऐसा क्या हुआ था यहाँ जो इस घर को हैदराबाद की सबसे भूतही जगह माना जाता है। बात है सन 2002 की। मोहम्मद साजिद नाम का एक चोर कुंदन बाग के इस घर में चोरी के इरादे से घुसा। घुसने से पहले उसने कई दिन तक इस घर का मुआयना किया। जब उसे लगा कि इस घर में कोई नहीं रहता तो वो खिड़की के रास्ते अंदर घुसा, पर अंदर जाने पर उसने वो देखा जिसका उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। बिस्तर पर तीन लाशें पड़ी थीं। वो लाशें एक औरत और उसकी दो बेटियों की थी और वो तुरंत वहां से भागकर गया पुलिस स्टेशन और वहां जाकर उसने सारी बात बता दी। पर पुलिस को उसकी बात पर यकीन नहीं हुआ। उन्होंने सोचा कि ज़रूर इसकी चोरी नाकाम होने के कारण इसी ने उन्हें मार दिया होगा और पुलिस ने उसे अरेस्ट कर लिया। पुलिस फिर उस घर में गई और डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। रिपोर्ट आने पर पता चला कि उनकी मौत छः महीने पहले ही हो चुकी थी। मतलब साजिद ने वो मर्डर नहीं किया था और उस पर से मर्डर के चार्जेस हटा दिए गए। घर की छानबीन से पता चला कि उसमें जयाप्रदा नाम की एक औरत जिसका डिवोर्स हो चुका था, वो अपनी दो बेटियों के साथ वहां रहती थी। घर वालों से बात करने पर पता चला कि जयाप्रदा की दिमागी हालत ठीक नहीं थी और इस बात को छिपाकर घर वालों ने उसकी शादी करा दी थी और जब ये बात उसके हस्बैंड को पता चली तो उसने उससे डिवोर्स ले लिया। दोनों बेटियां भी जयाप्रदा के साथ ही रहती थी। पोस्टमार्टम में मौत की वजह जहर बताई गई और पुलिस को घर की छानबीन में एक फिनाइल की बोतल मिली तो पुलिस ने सोचा कि यही पीकर इन्होंने सुसाइड किया होगा। लेकिन वहां जयाप्रदा के लिखे हुए लेटर्स भी पुलिस को मिले जो उसने पीएम को लिखे थे, ये कहते हुए कि उसे कोई मारना चाहता है। लेकिन जब पुलिस ने पड़ोस में पूछताछ की तो कुछ ऐसी बातें सामने आई जिससे पुलिस के होश उड़ गए। लोगों ने बताया कि उन्होंने तो जयाप्रदा और उसकी बच्चियों को तीन महीने पहले तक देखा था, लेकिन पोस्टमार्टम में ये निकला था कि उनकी मौत छः महीने पहले हो चुकी थी। पड़ोसियों ने बताया कि उनकी हरकतें भी कुछ अजीब सी थी। वो तीनों रात में हाथ में जलती हुई मोमबत्ती लेकर अपने घर के चक्कर लगाती थी।
उनके घर से अजीबोगरीब आवाज़ें आती थी। वो अपनी खिड़की से खून से भरी बोतल लटका कर रखती थी। यहाँ तक कि उन्होंने जयप्रदा की बच्चियों को भी खून की बोतल से खेलते देखा था। गार्बेज बिन उनके घर से बस दो मिनट की दूरी पर था, पर फिर भी वो कार से कचरा फेंकने जाती थी। यहाँ तक कि जयप्रदा रास्ते पर चलने वाले लोगों को हाथ में कुल्हाड़ी लेकर दौड़ाती थी। उनके घर में इनकम का कोई भी साधन नहीं था, लेकिन उन्होंने अपनी बिजली का बिल दो तीन सालों तक के लिए एडवांस में पे कर रखा था। कुंदन बाग के इस घर से कुछ ही दूर पर एक कॉलेज भी था, जहाँ के स्टूडेंट्स ने इस घटना के दो साल पहले इस घर के खिलाफ पुलिस कंप्लेन की थी कि इस घर में रहने वाले लोग कुछ अजीब हरकतें करते हैं। जब सारे के सारे नेबर्स ने ये कहा कि उन्होंने इस फैमिली को तीन महीने पहले तक देखा था, तो पुलिस ने दोबारा पोस्टमार्टम कराया, लेकिन रिपोर्ट में कोई भी बदलाव नहीं हुआ। और जब पुलिस को मर्डर का कोई मोटिव नहीं दिखा तो उन्होंने इसे सुसाइड कह के, जैसा कि रिपोर्ट में लिखा था, केस क्लोज कर दिया। लेकिन सवाल यह है कि तब वो कौन था जो पड़ोसियों को दिखाई देता था। फिर 2016 में किसी ने इस घर की फ़ोटो सोशल मीडिया पर इसे हैदराबाद का सबसे भूतहा घर नाम से पोस्ट कर दी और फिर कई तरीके की कहानियाँ भी निकल कर आने लगी कि इस घर के पास काफ़ी स्पूकी फीलिंग्स आती है। एक शख्स ने लिखा कि एक बार मैं अपनी बाइक से इस घर के सामने से निकल रहा था, तभी अचानक मेरी बाइक की हेडलाइट बंद हो गई और मेरा एक्सीडेंट हो गया। इन्वेस्टिगेशन के बाद इस घर की बिजली कटवा दी गई थी, लेकिन फिर भी रात में इस घर की लाइट्स ऑन रहती है। और धीरे धीरे लोगों का इंटरेस्ट इस हॉन्टेड हाउस में बढ़ने लग गया और लोग दूर दूर से इसे देखने आने लग गए। पास में कॉलेज था, इसलिए लड़के वहाँ से अपने ग्रुप में आकर इस घर के बाहर चिल्लाते कि यह भूत, हम तुमसे डरते नहीं हैं, अगर दम है तो बाहर आ, और भी बहुत कुछ। कंडीशन इतनी बिगड़ चुकी थी कि पुलिस को ये स्टेटमेंट जारी करना पड़ गया कि ये घर हॉन्टेड नहीं है और धीरे धीरे मामला शांत हो गया। पुलिस के रिकॉर्ड्स में भले ही ये केस सॉल्व हो गया हो, लेकिन इससे जुड़े कई सवालों के जवाब आज भी नहीं मिल पाए हैं। जैसे कि अगर वो लोग मर चुके थे तो फिर पड़ोसियों ने जिसे देखा वो कौन था? अगर घर में इनकम का कोई सोर्स नहीं था तो वो लोग जिंदा कैसे थे? उनका इलेक्ट्रिसिटी बिल एडवांस में किसने पे किया? क्या उन्होंने सच में सुसाइड किया था या फिर ये सब एक साजिश थी जयप्रदा को मारने की, जैसा कि जयप्रदा ने पीएम को लिखे लेटर में मेंशन किया था। जयप्रदा जिस घर में रहती थी वो काफ़ी बड़ी प्रॉपर्टी थी और अक्सर ऐसी कहानियाँ प्रॉपर्टी के रेट्स को कम करने के लिए बनाई जाती हैं, या फिर सच में उस घर में प्रेतात्माओं का वास है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो अमेरिका के फेमस हॉन्टेड विलेज का एक्स मर्डर हाउस की स्टोरी भी ज़रूर देखें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।